तो किसी ने कहा बिना कलश के प्राण प्रतिष्ठा कैसे होगी, किसी ने कहा जब चुनाओं ही प्राण हो, तो सोचो कौन सी प्रतिष्ठा दाओं पे लगी होगी, लोग तो कुछ कहेंगे, लोगों का काम है कहना, आप जन की बात मत सुनना, सिर्फ मन की बात करना, फिर भी सपना जो पूरा हो रहा था हमारे अंदर का हिंदू भी पूरी तरह से जाग गया था तो चल पड़े अयोध्या की और राम लल्ला की दर्शन की आस लगा है जो सामने नजारा देखा वो देख कर दंग रहे गए वो तीन मंजिले 452 सीडियां जैश्री राम का नारा लगाते होए हम सीडियां चटने लगे राम लल्ला से क्या गुहार लगाए ये सोचने लगे पहली सीडिय पर याद आई महंगाई पहली सीडिय पर याद आई महंगाई दूसरी पर देश में बढ़ती बीरूजगारी तीसरी पर पत्रकारी तकी चरण चुम्बकता चौथी पर सेंटरल एजनसीज की संदिक धभूमिका हर सीडी पर कुछ न कुछ याद आ रहा था कही 15 लाग का जुमला कही किसानों का आक्रोश था कही महिला कुष्टिगिरों की वेदना थी कही सालाना दो करोड रोजगारों का वादा था कही बढ़ती साम्प्रदाइक थी तो कही चुनिंदा पूंजी पतियों पर महरबान हमारी सरकार का चहरा था इस वास्तविक्ताने जंजोटने के बाब इस वास्तविक्ताने जंजोटना के बाद भी हम अंधभक्तों की तरह चलते गए खोश तो तब संभाला जब राम लल्ला की दर्शन को हमें नतमस तक देख राम लल्ला मुस्कुराते हुए बोले मैं कल भी था आज भी हूं कल भी रहूंगा जितना इस मंदिर में हूं उतना ही तुम्हारे मन में रहूंगा लेकिन याद रखना हमेशा लेकिन याद रखना हमेशा मैंने त्रेता युग में रामराज जलाया था तुम कली युग में जीते हो जहां समविधान ने गणराज जलाया है धर्म समाज का किनारा जरूर है धर्म समाज का किनारा जरूर है लेकिन देश एक पहती धारा है किनारे को धारा के बीच में लाया तो प्रवा अड़ जाता है प्रगती के बच से हड़ जाता है इसलिए धर्म का ठेकेदार नहीं पहरेदार बनना चाहिए तुम रहो न रहो वो रहे न रहे ये देश रहना चाहिए देश का समविधान रहना चाहिए देश का लोकतंत्र रहना चाहिए ये देश देश रहना चाहिए जहिन धन्यवाद